नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। हिंदू धर्मशास्त्रों में कई ऐसे पेड़ पौधे हैं जो न सिर्फ आपके जीवन को सरल बना देते हैं, बल्कि आपके जीवन के हर परेशानी को समाप्त भी कर देते हैं। तो आज हम बात कर रहे हैं safedAak, जिसको हम मदार कहते हैं। आपके आसपास ये पेड़ मिल जाएगा। तो ये जो पेड़ है, इसके पत्ते, इसके पुष्प, इसके जड़, हर एक की एक तांत्रिक प्रयोग होता है, टोटके किए जाते हैं जीवन की परेशानियों से मुक्ति पाने के लिए, धन आने के लिए। वैसे तो कई बार लोग कहते हैं आक का पौधा विषैला है, हालांकि यदि आक का सेवन उचित मात्रा में किया जाए तो फिर जटिल से जटिल बीमारियां भी दूर होती है, लेकिन ये किसी वैद्य की शरण में रहकर ही करें, वैसे अपने मन से कोई भी काम ना करें। लेकिन आज जो हम उपाय बताएंगे, टोटके बताएंगे, उसको आप कर सकते हैं, कहीं उससे कोई हानि नहीं होगी। शास्त्रों के अनुसार आक के पेड़ की पत्तियों को अगर घर के मुख्य दरवाजे के बाहर टांगा जाए तो उस घर पर, उस परिवार पे सदस्यों पर हर बुरी नज़र दोष दूर रहता है। और आक के वृक्ष पर उत्पन्न होने वाले जो सफ़ेद पुष्प होते हैं वो भगवान शिव को बहुत प्रिय है और भगवान शिव का पसंदीदा रंग भी है, इसलिए आक का पुष्प शिव जी को बहुत भाते हैं। तो आज हम एक छोटा सा प्रयोग बताएंगे। कई बार क्या होता है, बहुत मेहनत के बाद भी पैसे नहीं आते, नहीं बचते हैं। इसकी वजह से घर में किसी तरह का वास्तु दोष भी हो सकता है या कुंडली के अशुभ ग्रहों का प्रभाव भी होता है। लेकिन उनसे छुटकारा पाने के लिए आक का पेड़ का छोटा सा प्रयोग बहुत फलता फूलता है। तो आज हम छोटा सा प्रयोग आपको बताएंगे। देखिए, अगर जीवन में आपको लगे कि जैसे घर में पैसा ही नहीं टिकता, धन जिस हिसाब से आता है उसी अनुसार चला जाता है, हमेशा रुपया पैसे की तंगी रहती है। अब इस तंगी से बचने के लिए क्या करेंगे? अपने घर के मुख्य दरवाजे पर आक के पेड़ की जड़, याद रखिए आक के पेड़ की जड़, लेकिन कैसे लाएंगे? देखिए, किसी भी आप शनिवार, रविवार, मंगलवार के दिन ला सकते हैं, लेकिन एक दिन पहले निमंत्रण दीजिएगा। कैसे देंगे? सबसे पहली बात तो आप एक सुपारी, एक लोटा जल, एक सिक्का लेकर जाइएगा। पेड़ के पास जल डाल दें जहाँ पर से आपको जड़ निकालना है। एक बात हमेशा ही याद रखिए, पूरा पेड़ मत उखाड़िएगा, थोड़ा सा जड़ लेके आना है। और सिक्का और सुपारी रख दें, फिर आप उनसे कहें कि हम आपको कल लेने आएंगे। इसके बाद अगले दिन सुबह जाइए, थोड़ा सा जड़ निकाल कर ले आइए, उनको प्रणाम कीजिए।
तो जब आक का पेड़ का जड़ आप ले आएँ, तब नीले कपड़े यानी ब्लू कपड़ा में लपेट कर अपने घर के मुख्य दरवाजे पर टांग दें, लटका दें। ऐसा आप चाहे तो नीला धागा भी इस जड़ के ऊपर से बांध के लटका सकते हैं। नकारात्मक शक्तियां घर में प्रवेश नहीं करती, घर में सुख समृद्धि दिन दूनी रात चौगुनी बढ़ती चली जाती है। कई बार क्या होता है कि आपके घर में जैसे होती है माँ, बेटियां हैं, बहू हैं, बहुत दिन से शादी को हो गया है, संतान नहीं हो रहा है, तब ऐसे में रवि पुष्य नक्षत्र या गुरु पुष्य नक्षत्र के दिन आक के पेड़ का जड़ आप ले आइए और लाल, पहले तो जड़ लाकर आप शिव जी के मंदिर में जाइए, shivling पर एक लोटा जल अर्पित करें और इस जड़ को धो लीजिएगा पहले। इसके बाद shivling के ऊपर से 21 बार वार लें, सीधा वारना है, उल्टा नहीं। अब इसको लाल धागे के सहारे अपने कमर में बांध लें। शिव जी के आशीर्वाद से तीन महीने में ही खुशखबरी मिलेगी। तो एक छोटा सा प्रयोग है, इसको जरूर करें। अब हम बात करते हैं धन की। कई बार क्या होता है ना, आपके बरकत रुक जाती है, सारे काम बिगड़ने लगते हैं, तब एक छोटा सा काम करें। आक के पेड़ की जड़ थोड़ा सा ले आइए, अब लाकर गणेश जी के सामने रखें, धोकर रखिएगा। अब पूजा के बाद इस जड़ को अपनी तिजोरी में रखते हैं, जो भी धन की बाधाएं हैं ना, वो समाप्त हो जाएगी। वैसे safedAak का ज़्यादा महत्व है क्योंकि इसका प्रयोग तंत्र विद्या में भी होता है। इसमें जो पुष्प होते हैं ना, अब देखिए जड़ से निकलने वाले जो दूध होते हैं वो भी बहुत सारे जीवन के परेशानियों को दूर करने वाले होते हैं। अगर शुभ मुहूर्त में, जैसा हमने कहा कि मंगलवार शनिवार के दिन ये प्रयोग करें तो ज़्यादा अच्छा है। वैसे एक छोटा सा काम आप कर सकते हैं। कई बार क्या होता है, धन की परेशानी ज़्यादा परेशान करती है, तब आपके जीवन के कष्टों को दूर करने के लिए आप नियमित रूप से हर सोमवार शिव जी यानी shivling पर जाकर आप आक के पुष्प की माला बनाकर उनको पहनाएं तो आपके जीवन के दुख दूर हो जाते हैं। और अगर रवि पुष्य नक्षत्र में लाल कपड़े में लपेटकर आक का जड़ अपने धन के स्थान पे रखें या अपने घर में ही रख दें तो आपके घर में सुख शांति समृद्धि बढ़ती है। वैसे ये आप अपने घर में तिजोरी में भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कई बार क्या होता है ना, शत्रु विरोधी बहुत परेशान करते हैं, आप तंग आ जाते हैं, लेकिन क्या करेंगे। कई बार अपने शत्रु होते हैं, पड़ोसी शत्रु होते हैं, आप परेशान हैं, आप चाहते हैं कि शत्रु परेशान करना छोड़ दे या आपको छोड़कर ही कहीं चला जाए, तो क्या करेंगे, safedAak का पौधा जहाँ पे है वहाँ पे जाइए, अब उसका एक पत्ता तोड़ लें।
उस पत्ते पर आग के पौधे से निकलने वाला दूध के सहारे अपने शत्रु का नाम लिखें। और वहीं जो आप आग का पेड़ है ना, आग का पौधा, उसके जो ज़मीन है वहाँ पर, वहीं पर थोड़ा सा मिट्टी हटाकर इस पत्ते को दबा दें, आपका शत्रु शांत हो जाएगा। आप चाहें तो इसको जल में भी प्रवाहित कर सकते हैं, अगर आपके आसपास वैसा स्थान है तब। तो ये आग का प्रयोग बहुत सारे ऐसी चीज़ों में काम आता है जो आपके हर कष्ट को, हर संकट को दूर कर देता है। तो याद रखिएगा, शत्रु का जब नाम लिखिएगा ना तो दूध से ही लिखिएगा, उसी आग के पौधे के दूध से। थोड़ा सा आप पत्ता तोड़ेंगे तो उससे दूध निकलता है, अब उसी के सहारे आप लिखिए। अगर एक से ज़्यादा शत्रु हैं तो अलग-अलग पत्ते पर हर शत्रु का नाम लिखें। यह प्रयोग आप किसी भी सोमवार, शनिवार, रविवार, मंगलवार के दिन कर सकते हैं तो आपको राहत मिलेगी। और शिव जी को आग का पुष्प तो विशेष प्रिय है। और अगर एक छोटा सा प्रयोग कई बार होता है कि आपके घर में छोटे बच्चे हैं, उनको नज़र लग जाती है, अक्सर तबीयत खराब रहती है, तब क्या करेंगे? तब सफ़ेद जो आँख होता है ना पुष्प, इसके ग्यारह पुष्प ले लें, उसको माला बना लें, बच्चे को पहना दे। आप देखिएगा नज़र दोष दूर हो जाएगा, रक्षा होगी। वैसे आपको पता होगा कि इस सफ़ेद आक के पौधे की जड़ में 21 साल के बाद, यानी जो 21 साल पुराना पेड़ है, उसके जड़ से गणेश जी की आकृति का कंद निकलता है। और इस आकृति को अगर आप उनकी पूजा करें तो जीवन में रोग, शोक, दुख कुछ भी परेशान नहीं करता। वैसे तो आप जो सफ़ेद आँख है ना, अगर सफ़ेद आँख का जड़ अपने घर के मुख्य दरवाजे पर टांगते हैं या फिर आपको लगता है आपके घर में कोई व्यक्ति है जिसको किसी ने कुछ कर दिया है, कई बार ऐसा हो जाता है, तब सफ़ेद आग का जड़ लाकर उस व्यक्ति को जो पीड़ित है उनके गले में पहना दें काले धागे के सहारे। वैसे सफ़ेद धागा भी चलेगा, दोनों में आपको जो इच्छा हो। देखिएगा जो भी किसी ने किया होगा वो वापस उसी के पास चला जाएगा। लेकिन क्या आपको पता है इस आंकड़े के पौधे का जो जड़ होता है, अगर आप इसको लाकर अपने पॉकेट में, पर्स में या अपने धन स्थान पे रखते हैं तो किसी का किया कराया आप पर असर नहीं करता। इसके बहुत सारे प्रयोग हैं, लेकिन एक बात हमेशा याद रखिए, अगर इसको आप ताबीज में भरकर धारण करते हैं या घर के मुख्य दरवाजे पर बांध देते हैं तो बड़े से बड़े तंत्र क्रियाओं का काट है ये।
तो फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।